नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों वशीकरण के बहुत से उपाई लोग बताते हैं और वशीकरण के बारे में बहुत सी बातें की जाती है लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको वशीकरण का एक से उन्होंने हमारी दी हुई प्राचिन गरंथों को हमारे द्वारा लिखी हुई वशीकरण मंत्रों को बढ़के किस तरीके से अपने पैर के उपर कुलहाडी मार ली दोस्तों हमारे गरंथों में एक ऐसा मंत्र है ऐसा शब्द मौजूद है जिसको आप किसी लड़की के नाम के आगे और पीछे अगर बोल देते हैं तो वो इनसान जिन्देगी भर के लिए आपके वश में हो जाता है ना इसमें किसी व्यक्ति की जरूरत होती है ना किसी समान की जरूरत होती है लेकिन इनसान ने क्या किया बिना कुछ सोचे समझे कम से कम भी ज्यादा नहीं त 15-20 लड़कियों के उपर उसका प्रयोग कर दिया और आज वो उस वशी करण से छुटकारा पाने के लिए इधर उधर भाग रहा है तो दोस्तों आप ये गलती कदापी ना करे किसी को भी ये मंतर बांटने की क्रिपा ना करे और भूल के भी ये मंतर लड़की की नाम के आगे और पीछे ना बोले नहीं तो लड़की जिन्दगी भर के लिए आपके वश में हो जाएगी और आपका पीछा छुडाना मुश्किल हो जाएगा दोस्तों मैं आपको वो मंतर बताने जा रहा हूँ मैं उस मंतर के आगे पीछे लड़की का नाम नहीं लूँगा मैंने नाम के बदले में डैश लगा दिया लड़की का नाम लगाने से आप सावधान रहे कोई अगर आपको जोतिश पंडित बाबा तांतरिक मौलवी अगर आपको ये मंतर दे तो भूल से भी इस मंतर में लड़की का नाम ना ले अधिक जानकारी के लिए पंडिती से कॉंटाक्ट करे हमें आपका कॉल या फिर वाटसैप पर मेसेज का इंतजार रहेगा हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और इस चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले